कि आप सभी को मेरा प्रणाम हर्बल रेमीडिये नैचर सेजर में मित्रों आपका स्वागत है आज बात करेंगे एक न्यूट्रा सूटिकल प्लांट की मोरिंगा ओली फैरा सहजन होर्स रेडिस यह प्लांट हमारे शरीर के अंदर विभिन परकार के मिनरल्स की कमी को पूरा क के अंदर विटमिन ए विटमिन बी कंप्लेक्स विटमिन सी और विभिन परकार के पोली फिनॉलिक फ्लावनाइड और एंटी ऑक्सिदेंट्स पाए जाते हैं वंडर्फू रेमेडी है डिफरेंट सिस्टम्स अफिलिंग में इसका इस्तमाल किया जाता है आज बात करेंग विशेश रुक से जैसे इसके आप फूल देख रहे हैं फूल एंटी ऑक्सिदेंट्स का और पॉलिफिनॉलिक कंपाउंड का प्रिच सोर्स है फूल का उप्योग आप इखटा करके चून बनाके रख सकते हैं मिनरल्स की कमी को पूरा करते हुए शरीर का पुसंद देता है और शरीर के जननंगों को मजबूती देने का अपकारियाई करता है वाजी करन के लिए आप इसके फूलों को दूद में पका लीजिए और सेवन कीजिए पतकारी परिणाम देखने को मिलेंगे मित्रो इसके पतियों में भी कई मिनरल्स और विटमिन्स पाया जाते हैं कई लोग तो घरों में इससे पकोड़े या सबजियां तयार करते हैं जोकि विशेश लाबदायक होती है obesity के लिए weight lose करने के लिए cholesterol को कम करने के लिए इसके पत्र इस्तमाल में लाते हैं सबजियां बनाते हैं blood purification के माध्यम से liver remediation के माध्यम से बहुत अच्छा कारे करता है इसके पत्र का स्वरस निकाल लीजिये 10 से 15 ml आप इसको पीजिये सहद मिलाकर देखेंगे कि liver remediation करते हुए आपकी अच्छी भूक लगने लग जाती है cholesterol डाउन हो जाता है और hypertension की अगर पुरानी समस्या हो वो भी दूर हो जाती है तीन परकार से हमारे शरीर में एक कारे करता है liver, kidney और lungs तीनों को remediation का कारे करता है अगर bronchitis की समस्या है या शरीर के किसी भी अंग में सूजन है inflammation है bronchitis हो चाहे appendicitis हो या pericarditis हो इन तीनों परकार की सूजन में internal swelling कई बार हो जाती है और हमें पता नहीं चलता है जिसके वज़े से हमें थोड़ा थोड़ा बुखार भी रहता है और बार बार ये बुखार होता रहता है तो हमें पता नहीं चलता है पेट के कीडे भी होते हैं तो उसके कारण भी immunity हमारी compromise हो जाती है इन सबी परकार के रोगों के निराकरण के लिए आप क्या कर सकते हैं आप अगर पत्र मिल जाए तो पत्र का सुरस बनाकर 10-15 ml और इसमें सहद मिलाकर 7 कर सकते हैं और अगर पत्र ना हो तो आप इसकी चाल का काड़ा बनाकर सेवन कीजिए बहुत अच्छा कारे करता है वित्रो चाल पत्र फूल यह तो प्रकृति के दिये हुए विशेश अनुदान हैं ही अगर यह भी ना मिले तो आप इसकी मूल का भी इस्तमाल कर सकते हैं मूल में घटक जादा पाय जाते हैं लेकिन मूल के न हमाल कर लें पत्र और फूल का इस्तेमाल कर लें वह भूस्पर होता है साht यह कई बार क्या होता है कि हमारे कि और कि अचानक प्रेल होने हो लग करती है इस प्रकार के रोगों का नेराकरण करती है आप इसका चाल का डिकॉक्षन बनाइए उसमें सहद मिलाइए और दिन में दो से तीन बार आप आसानी से सेवन कर सकते हैं मिनरल्स का विटमिन्स का यह भरपूर खजाना है बोड़ी की कमियों को पूरा करता है कई बार मि इस प्लांट की फलियां भी आती है जिसको ड्रम स्ट्रिक कहते हैं और उनकी आप सब्जियां भी खाते होंगे तो क्या कभी आपने सोचा है कि इन सब्जियों में कितने विशेश केमिकल कंपाउंड या मिनरल्स पाय जाते हैं जो शरीर की इमिन्टी बढ़ाने में किस प् फलियों का सेवन करते हैं तो वह नाकेवल शरीर के मिनरल्स की कमी को पूरा करते हैं बलकि अगर किड़नी या लिवर में भी स्टोन की समश्या है तो उसके भी निराकरण में विशेश उप्योगी होते हैं हमें ड्रम स्टिक्स का इस्तमाल करना चाहिए और वह बहुत ही है इस्तमाल कीजिए कई बार क्या होता है कुट्टे के काटने के बाद या किसी सर्प के दंस के बाद जा स्कॉर्पियन बाइट के बाद आप क्या कर सकते हैं आप छाल का काढ़ा बना कर घाव को दो दीजिए और इसके पत्र का 10-15 इमल सुरस भी पीते रहे हो सके तो प्लांदा नमक भी मिला लिजिए एंटी डॉट का यह विश्यस कारे करता है नेचुरल एंटीबायोटिक्स भी इस प्लांट के अंदर पाए जाते हैं पैनिसलिन की तरह प्लांट कारे करता है इंफ्लामेशन से रिलीव करने के लिए मित्रो इसके सीड से वील भी लेप्रोसी की समस्या हो गौनोरिया की समस्या हो या फिर कुछ गुप्त रोगों की समस्या हो तो उसके निराकरन के लिए आप इसके तेल का इस्तमाल कीजिए आसानी से इस परकार के रोगों को यह सही करता है और दुबारा बनने की प्रकृति को भी रोकता है जहां यह र कोई ज्यादा साइड इफेक्ट नहीं है लेकिन अधिकता हर वस्तु की बेकार होती है तो इसके तेल का आप इस्तमाल कीजिए विविन प्रकार के घुटनों का दर्द है जॉइंट पेन है इंफ्लामेशन के कारण पेन है तो उसके निराकरण के लिए भी आप इसके तेल का awan की दिखें कीजिए और यसके साथ डिकॉक्षन का भी नियमत पे करते रहें डिकॉक्षन अभी आपको पे बनाकर सोषा करते रहें विशीछ लाब होता है मित्रों यह जो नैचर का गिफ्ट है इसको आत कंजर्व कीजिए इसको आप संध्शित कींजिए ताकि और भी लो से या सीड के माध्यम से आप आसानी से इसका प्रोपेगेशन कर सकते हैं यह ज़्यादा इरिगेशन के आफ सकता इस प्लांट को नहीं पड़ती है लेस्ट रिसूर्स की इसका पड़ती है तो इस परकार से आज आप ने जो यह बातें जानी हैं आप इनको सांजा कीजिए औ और चैनल को लाइक से सब्सक्राइब अवस्य कर लें ताकि डेली हेल्थ अपडेट्स आपको मिलते रहें आप अपनी समस्चाओं के निराकरण है तो हमें इमेल के माध्यम से या टेलीफोनी के लिए भी हमसे संपर्द कर सकते हैं इनी बातों के साथ आप सभी को मेरा प्र